Hello students, welcome to my channel DeeptiDeepamworld. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो करने से पहले प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे वीडियो को लाइक भी कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम अलंकार पढ़ेंगे हिंदी ग्रामर में। तो अलंकार किसे कहते हैं, सबसे पहले हमारा क्वेश्चन ये आता है, अलंकार का मतलब क्या होता है पहले ये जानिए। अलंकार का मतलब होता है गहना, आभूषण। जैसे गहना और आभूषण पहनने से आपका श्रृंगार और आपकी शोभा बढ़ जाती है, उसी प्रकार अलग अगर अलंकार को हम शब्दों के साथ लगा दें तो उन शब्दों का भी एक रूप और सुंदरता मिल जाती है। तो अलंकार हमारे जो शब्द हैं हिंदी के, उन शब्दों की शोभा बढ़ाने के लिए होता है। तो अलंकार किसे कहते हैं, चलिए वो जानेंगे। तो देखिए अलंकार किसे कहते हैं। अलंकार का सामान्य अर्थ है आभूषण या गहना। जिस प्रकार आभूषण से शरीर की शोभा बढ़ती है, उसी प्रकार अलंकार से काव्य की शोभा बढ़ती है। अलंकार शब्द का अर्थ है वो वस्तु जो सुंदर बनाए या सुंदर बनाने का साधन हो। साधारण बोलचाल में आभूषण को अलंकार कहते हैं। जिस प्रकार आभूषण धारण करने से नारी के शरीर की शोभा बढ़ती है, वैसे ही अलंकार के प्रयोग से कविता की शोभा बढ़ती है। जैसा कि मैंने आपको कहा, उसी प्रकार देखिए इसके डेफिनेशन यानी परिभाषा है। तो चलिए अब हम जानते हैं इसकी विशेषता क्या है अलंकार की, ठीक है। तो देखिए अलंकार की विशेषताएं या लक्षण, कथन के असाधारण या चमत्कार पूर्ण प्रकारों को अलंकार कहते हैं। यानी कि अगर हम जो कह रहे हैं उसमें अगर कोई चमत्कार शब्द से ही हो रहा है ना, तो उसे हम अलंकार कहते हैं। शब्द और अर्थ का वैचित्र अलंकार है। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्मों को अलंकार कहते हैं। यानी कि काव्य की शोभा बढ़ा रहा है और वैचित्र अलंकार शब्द और अर्थ में ला रहा है और असाधारण से अच्छा और पूर्ण चमत्कार हो रहा है, तो उसे हम अलंकार की विशेषता कहते हैं। अब हम अलंकार के भेद जानेंगे कि कितने प्रकार के होते हैं और कौन-कौन से। तो चलिए हम भेदों को जानते हैं। अलंकार के कितने भेद होते हैं। अलंकार के भेद विस्तार में अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, श्लेष अलंकार, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, मानवीकरण अलंकार और पुनरुक्ति अलंकार। तो इस तरह से अलंकार के जो हैं आठ भेद होते हैं। तो ये हैं उनके नाम और भेद। अब हम इसके नेक्स्ट वीडियो में हम इनकी परिभाषा बताएंगे कि अनुप्रास अलंकार किसे कहते हैं, यमक अलंकार किसे कहते हैं, इसी तरह लास्ट तक पुनरुक्ति अलंकार किसे कहते हैं। सारे का हम भेद, आठों का भेद हम नेक्स्ट वीडियो में भेद किसे कहते हैं ये बताएंगे, इनका परिभाषा बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को शेयर कर दे। And thank you, bye bye.